यह है GAC की Emkoo. GAC एक चाइनीज़ कंपनी है और ये इसकी जो है मिड साइज़ एसयूवी है। आप देख सकते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील पे बटन्स भी हैं, सिल्वर और ब्लैक कलर में। इंटीरियर बहुत ज़बरदस्त है इस गाड़ी का, मुझे बहुत सारी चीज़ इसकी पसंद आई। यहाँ पे आपका फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट पैनल है। अब देखें अभी दिखा रहा है कि दरवाज़ा वो खुला हुआ है, मैं अभी बंद करता हूँ। दोबारा नहीं, सही नहीं हुआ तो खैर इसको बंद करूँगा तो फिर देखिएगा ये इसकी स्क्रीन जो है वो चेंज हो जाएगी। खैर अभी जो है वो इनएक्टिव है, अच्छा गाड़ी स्टार्ट अभी है नहीं। खैर ये इसका होम बटन है, कंप्यूटर सिस्टम है, जैसे नॉर्मल होता है गाड़ियों में सब चीज़ें इसमें, ऐसे बहुत सारी चीज़ें अभी स्टार्ट नहीं है तो नहीं एक्टिवेट होगी। खैर ये इसका मेन मेन्यू है, आइकॉन्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स हैं। फ़ैन की जो है वो स्पीड आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, स्क्रॉल ऑप्शन है। म्यूज़िक में आप जाते हैं तो ऑफकोर्स ये म्यूज़िक प्लेयर ऑन रहता है। तो ओवरऑल सब चीज़ आप कंप्यूटर से कंट्रोल कर सकते हैं। फिर यहाँ पे जो है ग्रिल है, फुली एडजस्टेबल है और डिज़ाइन वाइज बहुत अच्छा है। फिर यहाँ पे ये एक स्विच दिया हुआ है, ये भी यकीनन किसी और चीज़ के लिए होगा। मटेरियल्स बहुत अच्छे हैं इसके अंदर। यहाँ पे गियर है इसका और इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग है, कप होल्डर्स के अंदर जो है ये इसकी चाबी है। दो कंपनीज हैं एक्चुअली, एक है JAC और एक है GAC, दोनों चाइनीज़ हैं मगर दोनों बहुत डिफरेंट गाड़ियाँ बनाती हैं। तो ये है GAC और ये गाड़ी का नाम है Emkoo, E M K double O. और बाकी इंटीरियर सीट्स वाइज इंटीरियर ज़बरदस्त है। तो वो ग्रे और dark, light grey dark grey का कलर कॉम्बिनेशन है। ग्रीन इसमें जो है वो डिज़ाइन दिया हुआ है। पीछे इतना डिज़ाइन कम है मगर हाँ फुल सनरूफ है आपके पास। और दरवाजे के अंदर भी जो है बहुत ही खूबसूरत लेदर है, सिल्वर मटेरियल्स हैं। ये देखें ये डोर हैंडल है इसका। ओवरऑल ये नया स्टाइल और ये चीज़ें मुझे पसंद आती हैं कि ये थोड़ा सा उन्होंने गाड़ी को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाया है। और ऑफ कोर्स हमेशा जो है ये चाइनीज़ गाड़ियाँ कॉपी तो करती हैं बड़ी कंपनीज का, मगर कुछ कंपनीज जो है वो नई नई चीज़ें भी लेके आती हैं। तो ओवरऑल लेग स्पेस भी है इसमें, हेड स्पेस भी अच्छी खासी है। यहाँ से पीछे लेदर है, या आर्मरेस्ट के पास वो भी इसमें थोड़ा सा टेक्सचर दिया हुआ है। और ग्रीन कलर ये ब्लैक कलर कॉम्बिनेशन जो है बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है एक साथ। पीछे आते हैं तो लाइट्स भी इसकी जो है बहुत ही डिफरेंट स्टाइल की हैं। तो मेन बल्ब तो यहाँ पे हैं, ऊपर जो है वो रेड लाइट है, यकीनन ये टर्न सिग्नल होगा। और डिज़ाइन देखिए कितना ज़बरदस्त क्रिस्टल स्टाइल में दिया हुआ है। ओवरऑल हाँ डिज़ाइन तो अच्छा है पीछे का। फिर आप देख सकते हैं एम Emkoo बैज भी है, पीछे जो बम्पर है वो भी काफ़ी स्टाइलिश है, वो भी बहुत ही जो है वो एंगुलर डिज़ाइन है, हर तरफ एंगल्स एंगल्स आपको नज़र आ रही हैं। तो ये डिज़ाइन मुझे अच्छा लगा है थोड़ा सा कि चलो थोड़ा सा जो है वो स्टाइल उन्होंने दिया है गाड़ी में, थोड़ा सा उसको यूनिक बनाने की कोशिश की है। वरना ज़्यादातर एस यू वी सब एक ही जैसी आने लगी है मार्केट में। तो ये हाइब्रिड भी नहीं है, ये इलेक्ट्रिक भी नहीं है, इसमें है 1500cc engine, तकरीबन 177 हॉर्स पावर बनाता है। व्हील्स आप देख सकते हैं इसमें जो टू टोन व्हील्स हैं। और अगर यहाँ ड्राइवर साइड से अगर आप इंटीरियर देखते हैं तो आपको जो है वो भी बहुत ही अच्छा व्यू नज़र आता है इंटीरियर का।
इसमें जो है यहाँ पे सिलेंडर शेप दिया हुआ है इसके ग्रिल के लिए। फिर डैशबोर्ड पे भी लेदर है। हाँ ओवरऑल इंटीरियर तो बहुत अच्छा है। चलें देखते हैं इसकी और स्पेक्स देखते हैं। तो ये है Emkoo और ये है 1.5 लिखा हुआ है तो ये ये है 1500cc engine और इसकी प्राइस है तकरीबन एक लाख दरम। चलें फ्रंट डिज़ाइन जो है मैं दिखाना चाहता आपको, अब देखते हैं ये है इसका डिज़ाइन। तो बहुत ही डिफरेंट किस्म का डिज़ाइन है इन्होंने जो है वो एंगुलर डिज़ाइन आगे भी दिया हुआ है इन्होंने, कोई प्रॉपर ग्रिल नहीं दी हुई और इन्होंने वो जो फ्रंट का जो पूरा बम्पर है उसी को ही ग्रिल के अंदर इंकॉर्पोरेट किया हुआ है। उसके अंदर थोड़ा सा क्रोम भी है, लाइट्स बहुत बड़ी दी हुई हैं एंगुलर डिज़ाइन और डे टाइम रनिंग लाइट्स भी हैं। शायद आपको पसंद आए, शायद आपको ना पसंद आए, मगर मुझे ये चीज़ पसंद आई कि चलो इन्होंने कोई नई चीज़ तो निकाली, थोड़ा सा डिफरेंट डिज़ाइन तो दिया है। ये चीज़ हमेशा मुझे पसंद आती है हर गाड़ी में। जो कंपनी जो है वो बोरिंग गाड़ियाँ बनाती हैं फिर उसको जो है ना ना रिव्यू करने का दिल चाहता है ना चलाने का दिल चाहता है। फ्रंट बम्पर और स्प्लिटर जो है वो भी काफ़ी स्पोर्टी है। बल्ब्स और लाइट्स आप देख सकते हैं कि बहुत ही स्टाइलिश बनाई हुई हैं। तो ओवरऑल गाड़ी तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। प्राइस वाइज भी बुरी नहीं है, एक लाख दरम भी बहुत ज़्यादा नहीं है। ये आजकल जो नई चाइनीज़ गाड़ियाँ नहीं वो उनका ये अच्छा है कि एक तो नए स्टाइल आ रही हैं और में आ रही हैं और उनमें जो है वो प्राइस कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। इसी तरह इसी की एक थोड़ी सी और बड़ी जीप है, उसका नाम है GS8, उसकी भी वीडियो ज़रूर देखिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आपको जो है वो आ, उसकी उसका नाम और लिंक मिल जाएगा। और मुझे कमेंट्स में बताएगा आपको ये गाड़ी कैसी लगी, क्या आप ये Emkoo ख़रीदेंगे या नहीं।